हेलो दोस्तों, नमस्कार। Home Master Recipe में आपका स्वागत है। आइए आज हम बनाते हैं बिस्किट। ये हमने गेहूँ के आटे से बिस्किट तैयार किए हैं। ये आप बढ़िया घर पे बना सकते हैं। इसको हमने इडली स्टैंड में बनाया है। ये देखिए कितना बढ़िया बना हुआ है एकदम। ये आप छोटा बड़ा साइज़ भी कर सकते हैं और प्लेट में भी बना सकते हैं। इसको हम कूकर में बनाएंगे। ये हम गेहूं का आटा लेंगे एक कटोरी और एक कटोरी बेसन और ये एक कटोरी घी। इसमें आप बटर भी ले सकते हैं। ये एक कटोरी चावल का आटा और एक कटोरी पिसी हुई चीनी है और ये बेकिंग सोडा हम इसमें आधा चम्मच यूज़ करेंगे और एक कप दूध डालेंगे। इसको हम दूध से लगाएंगे आटा, पानी का यूज़ नहीं करेंगे। पहले हम घी को बर्तन में निकाल लेते हैं। इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। इसमें चीनी मिला के दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आप घी की जगह बटर भी डाल सकते हैं। और इसमें हमने ऑयल का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। ये बिल्कुल ऑयल फ्री है। आप इसको घर में बढ़िया बटर डाल के अच्छे बिस्कुट सेहतमंद बना सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। आप इसको हाथ से मिलाइए तो ज़्यादा अच्छा मिलेगा। इससे ये अच्छे से नहीं हो रहा है तो हम इसको हाथ से मिलाते हैं चीनी और घी को। ये अच्छे से मेल्ट हो जाए तब इसमें हम डाल देंगे आटा। सारी सामग्री इसमें हम डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। ये हम आटा, बेसन और चावल का आटा यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो इसमें से बेसन नहीं है तो बेसन नहीं डालें, कोई ज़रूरी नहीं है। आटे से भी बढ़िया बनता है। ये बेकिंग सोडा डाल देते हैं एक चम्मच और इसको अच्छे से मिला लेंगे पहले। और इसमें फिर हम एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक से थोड़ा सा अच्छा टेस्ट हो जाता है तो हम चीनी वाले बिस्किट में भी नमक डालते हैं। ये एक दो चम्मच लगभग हम पीसी हुई चीनी डालेंगे और ये एक चम्मच खड़ी चीनी डालेंगे और ये दूध डाल के हम इसको लगा लेंगे आटा। ये देखिए कितना बढ़िया आटा हमारा तैयार हो गया है। आटा सॉफ्ट रहना चाहिए, एकदम रोटी जैसा नहीं रहना चाहिए। और इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। ये पंद्रह मिनट हो गए हैं। ये देखिए एकदम आटा सेट हो गया है। तो अब बिस्किट बनाने के लिए हमारा डो तैयार है। अब चलिए शुरू करते हैं। ये कूकर हमने रख दिया है गैस पे, बिल्कुल फुल फ्लेम पे रखना है। और इसमें हमने नमक डाला है। ये नमक मेरा यूज़ किया हुआ है इसलिए ब्राउन हो गया है। इसको हम उठा कर रख देते हैं, फिर से यूज़ करेंगे। तो इसको हम फैला के दस मिनट के लिए ढक देंगे। ये कूकर से हम ढक्कन से रबड़ निकाल देंगे और सीटी भी बाहर कर देंगे और तब इसको हम ढकेंगे, नहीं तो स्मेल आ जाएगी।
अब हम हाथों में थोड़ा सा घी लगा के फिर इसको बनाएंगे। ये इडली स्टैंड में हम घी लगा देंगे नीचे से, जिससे उससे में चिपकेगा नहीं। सब में इसी तरह लगा लेते हैं घी। मैंने यहाँ घी ही यूज़ किया है, इसमें तेल का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। वैसे हाथों में लगा के आप साइज़ छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, छोटे-छोटे गोले बना के इसमें रख सकते हैं। और अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो आप इसको प्लेट में भी नमक करके उसके ऊपर कोई कटोरी या स्टैंड रख के उसके ऊपर रख सकते हैं, उसमें भी ये बढ़िया बन जाता है एकदम। ये इस तरह हमने सब तैयार कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा घी ऊपर से लगा देंगे, हल्का सा। आप ब्रश से भी लगा सकते हैं, ब्रश नहीं है तो मैंने चम्मच का यूज़ किया है, यहाँ पर चम्मच से ही मैंने लगा दिया है। आप बटर भी लगा सकते हैं, दूध भी लगा सकते हैं, उससे भी कलर बहुत अच्छा आता है। और थोड़े से मेवे इसमें हम ऊपर से लगा देंगे, इससे ये देखने में भी बढ़िया लगते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इसको हम सारे में इसी तरह थोड़ा-थोड़ा चिपका देंगे। आप इसमें मिक्स भी कर सकते हैं अगर चाहें तो। और इसको इडली स्टैंड में हम थोड़ा सा घुमा घुमा के रखेंगे कि एक के ऊपर एक ना आए, ऐसे थोड़ा सा घुमा देंगे। और इसको ढक्कन लगा के ऊपर ये पूरा बंद करके और फिर इसको हम जो रखे थे कूकर गर्म होने के लिए उसी में रख देंगे और अब ढक्कन बंद कर देंगे। ये हम लगभग पंद्रह मिनट के लिए इसको ढकेंगे। पहली बार तो हमको बारह से पंद्रह मिनट लगता है, दूसरी बार हमारा दस मिनट में ही बन जाता है। बिल्कुल फुल फ्लेम पे रखना है। दस मिनट हो गया है, अब हम देख लेते हैं। ये देखिए बढ़िया बिस्किट तैयार है। इसको हम पाँच मिनट के लिए और ढक सकते हैं अगर कम कलर आया है तो। वैसे ये पक गया है, लेकिन आप इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही ढक दें। ये देखिए अब बढ़िया कलर आ गया है। पाँच मिनट हमने इसको पकने के बाद, फ्लेम बंद करने के बाद रखा रहने दिया था। ये देखिए एकदम बढ़िया बिस्किट तैयार है। इतना अच्छा इसका कलर आया है, पूरा पक गया है। ये देखिए निकल भी रहा है, ये तुरंत भी निकल रहा है। वैसे ये ठंडा होने पे और अच्छा निकलता है, लेकिन ये गरम में भी निकल रहा है अच्छे से। ये देखिए बिल्कुल बिस्किट हमारा तैयार है। या आप साइज़ भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, और अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं, प्लेट में रख कर नीचे नमक रख के बना सकते हैं आप, उसके ऊपर स्टैंड रख के उस पर आप प्लेट में करके रख दें, उसमें भी तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया बिस्किट बन गया है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।